तो हेलो एवरिवन मेरा नाम है जामिन आज हम दुबारा से खिलने जा रहे हैं बैटमें टैटल सीरीज एपिसोड वन का पार्ट पॉर तो चलते हैं केम की ओर तो पिछली वीडियो में आपने देखा था एक अंकल ने बैटमेन को एक कार्ड दिया जिसके पीछे लिखा था पार्क 6 a.m तो चलते हैं केम की ओर भीन बेटमेन बीनोद को कहीं देखा कि तुमने मैं नहीं देखा आज मैं भी बोलूँगा बीनोद के बारे में कोबबड पार्क 6 p.m मैंने पिछली वीडियो में कहा था ना गार्ड के पीछे लिखा है 6 p.m देखा कि यहां एक न्यूस पेपर पड़ा है उसमें कुछ लिखाया है दग गौतम उसके नीचे जो भी लिखाया है आर्टिकल है किसी का तो चलो छोड़ो उसे कि इस दिवाल में पेंट से कुछ लिखा गया है कि चलो उपर की और जाते हैं कि वहां कोई आदमी पड़ा हुआ है जमीन पे अधेक्यू सब्सक्राइब बैटमेन ने उस आदमी की हेल्प की अरे भाई लोग यहां बहुत थंडी है सुबा के छे बजे तो थोड़ी सी मैं क्या आक्ता आप लेता हूं वहां नीचे कि श्ट्रेट चू है चलो चलते हैं वहां नीचे वहां एक आदमी है चलो चलते हैं उसके पास यहां भी दिवाल में कुछ लिखा हुआ है कोबो बोट पार्क इस्थापिट 27 सेटेंबर 1927 यहां और भी नीचे उसके बारे में दिया गया है लो आगे साले चुर क्या किली मार के दिखा जाए और यह कौन है लगता है यह बैटमेन का दोस्त है मैं अगो को खाव कता है से अबेख दोना. Oh, माझा एख? एंदा दिखना मादि है, वर ने मारूं एव से जादा, तुमने सुना उस बीनोद के बारे में अरे यार वो यूटूब में बहुत स्वेमत हो चुका है हाँ यार वो बीनोद ना तो सुनो ने यार चलो अपन दोनों बीनोद को खोशते हैं बीनोद मेरे चैनल पर खुद आएगा मुझे मालूम है वो तुम्हारे चैनल पर क्यों आएगा वो उन बड़े बड़े यूटूबर्स के पास भी जा सकता है तो क्या है चलो हाँ हम दोनों मिलकर खोशते हैं बीनोद को और अपनी चैनल को ग्रो करते हैं तो बीनोद को खोशना है उसकी फैमली बैन भाई उसके पिताजी बच्चे बीवी सब को खोशना है तुम समस्तो रहे हो ना हमें उसे खोशना है हां तुम ठीक कह रहे हो तो सुनो मेरा प्लैन टीवन से उसके पीछे बहुत से लोग पढ़े होंगे लेकिन हमें उन सबसे पहले पकड़ना है बीनोद को बीनोद के बारे में हम यूटूब में और उसका टाइटर रखेंगे कौन है विनोध वो इस विनोध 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 यह सिर्फ फन के लिए था लेकिन विनोध हमें जरूर मिलेगा आपको नीचे में कमेंट करना है हंड्रेट और उसमें लिखना है सिर्फ वर सिर्फ विनोध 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 तो आप ग thank you Bruce but we are not the only one we not the only one good to know you haven't changed Bruce you still care about something more than just yourself although I was surprised to see Carmine Falcone at your party last night made himself right at home that oily dejा झाल जजा झाल थे रहा गुटना थेता प다면 नहीं Heya ce जाली यह Lewis तोटी मौंऔ म sinners काlas समझ कहाँ जाली पॉर जाल जाल वह, जाल झाल बज़ के विफ बपर आप में. जारेश आप्टा, यहां में एक दो क्रिम दिना टो है. झाल जए गए को का रुट्स नहां को प्राइब कर एक दो, इंगे नहां? कि अब के एम भुष, साग है कर दो आदे गे एम इंग को प्रूछ कर दोटो जा है इस भी हो बने हो नह दोट्ब कि उन्जा हो जाया है रहिज को लिघ कर दोटीआ, सम्माश्वार चाहर भी कर दो. अब कि अच्सानी को बन बने हो ब्याद को बliक्त कि आगा है और अवस झाहिए झाहने है झात ले तिन लावते हैं, भूस मीfully जा इस लेहां है ओτό ओ welfare से खाख मैं अधिए लד है करत हैं और वा इक भावे प्रो लिण जाय Сंदश म LAUासों ट्रोंचिक जिल्स फिर से मेंसेज आया दुबारा यह चर्च टेप लग रहा है तौमस S. मार्थ वैनी मेमुरियल होस्पिटल गुड मौर्णी बूंध्य व्यार का बुड़ कि ट्री इंट बूंध्य रुड बुड़ को एक प्रोंध्या? मैं भी मिन आ ही बलाश अिर प्री बटे प्रूंध्या रही नही बू़ को इंव्या, बूर्णी तौमस्प्स्व बूल मैंग नहीं होगाहा प्रिद्दी मेंगे होगा शोचल प्रेप्त हुआए जिए लुख ये अुछी सायों को फग दोड़ अियर चिछ इस्यायों कि असी बाहूरी है! कि को बात्रा कर दो, को सवोगिता है, प्राट में को दो एफने हैं, और इस्या कि समय को बेब कि डिभ्ल करें और आपका हैं. Arkham Asylum is a cancer on Gotham But today, with a sizable contribution from this man here We break ground on a state-of-the-art mental health care facility One that will improve the well-being of Gotham and its citizens for years to come Mr. Wayne has a few words he'd like to say Bruce My parents loved Gotham They invested their blood, sweat, and tears in the city You know, when I was nine years old My parents took me to see a movie about a hero in a mask It was a hero who stood up to oppression and defended the people from injustice No matter the cost That night My parents paid the ultimate cost defending me from a man Who needed the kind of help this new facility will provide With this facility and our next mayor, we change Gotham Here is where Gotham is going to change Gotham On the anniversary of that fateful night, we dedicate this facility to Thomas and Martha Wayne And usher in a new era of healing for Gotham I'm sure you all have plenty of questions about the hospital We have to ask you about the hospital, so we can ask you about the hospital You first, Miss Val Thank you With the opening of this new hospital, what does this mean for Arkham Asylum? What happens to the old building? We should tear down the walls and embrace it from the map I don't want us lingering on past mistakes I want us to focus on Gotham's future All right, who's up next? Oh, Miss Valcone, Miss Valcone, Miss Valcone, over here Uh, you there Mr. Wayne, Julia Remarque of the Tribune My sources say you welcomed alleged mob boss Carmine Valcone into your home Well, I think Mr. Valcone is a voter just like anyone else in this city He came to learn about Harvey Dent, your next mayor Next question Please, keep your questions on topic, people We heard about the hospital, remember? But Mr. Wayne, this morning the Globe received evidence of an offshore bank account Managed by Carmine Falcone and your father, Thomas Wayne What exactly are you implying? Transactions connected to organized crime, going back years And continuing to this day The paper trail ties your family directly to the mob Care to comment? I don't comment on rumors Why don't we just stick to real journalism here? Mr. Wayne, Mr. Wayne! Is all your money dirty? Is the Wayne family legacy built on lies? Did you know about Miss Bruce? How long has your family been dealing with Valcone? Could the allegations be true? What are you telling us? Does the mob sign Wayne Enterprises' paychecks? My parents were entrepreneurs, philanthropists It's not common criminal, it's absurd Mr. Wayne, Mr. Wayne! How long has your family been dealing with Valcone? Could the allegations be true? Did you know about this, Bruce? What are you telling us? I'm sorry about this, Bruce. I don't know where the hell it's coming from. The damage controls my territory. We'll talk later. Everyone, everyone, please, settle down. I hope you fielding your questions from here on out. Please, let's try to kick the civilized. Bruce, I've been trying to reach you. The police are inside the manor. So, let's do it. It's time for us. We'll see you in the next video. We'll see you in the next video. Instagram, please follow me on the channel. If you like, comment, share, and subscribe, please do it. If you haven't subscribed yet, don't forget to subscribe, please do it. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you for watching.